मणिपुर मुद्दे पर विपक्ष ने सरकार के खिलाफ अविश्वास पत्र लाने की तैयारी कर ली है। इसके लिए बकायदा नोटिस भी दे दिया गया है। बताया जा रहा है कि इससे पहले कांग्रेस ने यह स्पष्ट कर दिया था कि सभी सांसद सदन में मौजूद रहे, लेकिन इस बीच जब केंद्र सरकार के खिलाफ यानी मोदी सरकार के खिलाफ विपक्ष ने तैयारी की है कि अविश्वास पत्र सदन में आएगा, तो बहुत बड़ा सवाल सामने आया है। ये बहुत बड़ा सवाल है कि आखिर क्या मायने और आधार हैं इस अविश्वास पत्र के। ऐसा इसलिए क्योंकि इससे पहले खुद सरकार ये स्पष्ट कर चुकी थी कि मणिपुर मुद्दे पर चर्चा के लिए सरकार तैयार है। स्वयं गृह मंत्री अमित शाह ने यह साफ किया था कि हम अविश्वास पत्र से पहले ही इस चर्चा के लिए तैयार हैं, लेकिन फिर भी यह अविश्वास पत्र सदन में आने वाला है, जिसके बाद कई सारे सवाल खड़े हो गए हैं। इससे पहले कि आपको बताएँ कि क्या आधार और मायने हैं इस अविश्वास पत्र के, आपको बताएँगे कि पिछले दिनों कार्यवाही के दौरान क्या कुछ हुआ है, क्या कुछ एक आधार बनकर सामने आया है कि विपक्ष को एक मौका मिला है कि केंद्र सरकार के खिलाफ यह अविश्वास पत्र आए। यानी अभी तक क्या कुछ रूपरेखा सदन की कार्यवाही की रही है। शुरुआत से शुरुआत करें तो 19 जुलाई को एक वीडियो वायरल होता है। ये वीडियो मणिपुर का बताया जा रहा था। इस वीडियो में दो महिलाओं को नग्न कर परेड करवाई जा रही थी, तो जो समाज को शर्मसार करने वाली एक घटना थी। इस पर कई बड़ी हस्तियों ने अपने बयान भी जारी किए। इसके बाद 20 जुलाई को सदन का पहला दिन, जब संसद का मानसून सत्र शुरू हुआ, तो पहले दिन संसद के दोनों सदनों में कार्यवाही शुरू होते ही विपक्षी सांसदों ने मणिपुर घटना पर हंगामा शुरू कर दिया। इसके चलते दोनों सदनों की कार्यवाही अगले दिन के लिए स्थगित भी कर दी गई। दिन आता है 21 जुलाई का। सत्र के दूसरे दिन भी विपक्ष ने मणिपुर के मुद्दे पर हंगामा किया। दोनों सदनों की कार्यवाही 24 जुलाई तक के लिए स्थगित कर दी गई। सत्र के दूसरे दिन लोकसभा की कार्यवाही कुल 19 मिनट और राज्यसभा की कार्यवाही कुल 18 मिनट ही चल सकी, क्योंकि मणिपुर के मुद्दे पर फिर से हंगामा देखने को मिला था। इसके बाद दिन आया 24 जुलाई का। मानसून के तीसरे दिन भी मणिपुर के मुद्दे को लेकर लोकसभा और राज्यसभा में जमकर हंगामा हुआ। विपक्षी सांसदों ने नारेबाजी की। हंगामे के चलते सदन के दोनों सदनों की कार्यवाही 25 जुलाई के लिए स्थगित हो जाती है। दिन आता है 25 जुलाई का। मणिपुर मुद्दे पर सांसदों ने सदन में नारेबाजी की और अध्यक्ष की आंसदी पर पहुंचकर इंडिया फॉर मणिपुर के पोस्टर दिखाए। सदन की कार्यवाही पहले 12 बजे और 2 बजे तक स्थगित करनी पड़ी। उधर राज्यसभा तीसरी बार नारेबाजी के बीच शुरू हुई। विपक्ष के वॉकआउट के बाद दो घंटे से ज्यादा कार्यवाही चली, जिसके बाद विपक्ष ने साफ किया कि केंद्र सरकार के खिलाफ अब समय है कि अविश्वास पत्र आए, क्योंकि उनका कहना है कि प्रधानमंत्री मोदी या फिर सत्ता में बैठी सरकार मणिपुर के मुद्दे पर किसी भी तरीके की चर्चा से बचने की कोशिश कर रही है। जिसके बाद गृह मंत्री अमित शाह ने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को पत्र लिखकर यह स्पष्ट किया कि सरकार मणिपुर के मुद्दे पर चर्चा के लिए तैयार है और ऐसी ही जानकारी पीयूष गोयल भी देते हुए नजर आए थे। उनकी तरफ से भी यह स्पष्ट किया गया था कि सरकार इस मुद्दे पर चर्चा के लिए तैयार है। उनका यह कहना था कि विपक्ष दरअसल महिलाओं के प्रति सम्मान नहीं रखता है। अगर ऐसा होता तो बाकी राज्यों में भी महिलाओं से जुड़े कई सारे मुद्दे हैं जिस पर कभी भी विपक्ष की तरफ से चर्चा नहीं की गई, चर्चा नहीं मांगी गई। लेकिन आज सुबह सवेरे ही बताया जा रहा है कि कांग्रेस ने साढ़े दस बजे सदस्यीय कार्यालय में अपने सांसदों के साथ बैठक भी बुलाई। बैठक के बाद यह तय होगा कि किस तरीके से सरकार को सदन में घेरा जाएगा। बताया जा रहा है कि इसके लिए बाकायदा नोटिस भी दिया गया है। अब सवाल यह है कि क्या विपक्ष की तरफ से इस वक्त अपनी प्रतिभा दांव पर लगाई गई है, साख पर रखी गई है? सवाल इसलिए क्योंकि I dot N dot D dot I dot A यानी अलायंस जो मिलकर बना है कि क्या वो इस वक्त दमखम दिखाने की कोशिश कर रहा है, क्या ये साबित करने की कोशिश कर रहा है कि चुनाव जब कुछ ही कदम की दूरी पर है तो हमारी एकता कितनी मजबूत है। मॉनसून सत्र अभी 11 अगस्त तक चलने वाला है। इस दौरान 17 बैठकें होंगी। केंद्र सरकार मॉनसून सत्र में 31 बिल ला रही है। इनमें से 21 नए बिल हैं, वहीं 10 बिल पहले भी संसद में एक सदन में पेश हो चुके हैं। उन सभी पर चर्चा होगी। सबसे ज्यादा चर्चित बिल यानी दिल्ली में अफसरों के ट्रांसफर पोस्टिंग से जुड़ा अध्यादेश भी शामिल है। इस बीच जब विपक्ष अपनी एकता दिखाने की कोशिश कर रहा है, यानी हम अखंड हैं, हम एक साथ हैं, इस बात का दमखम दिखाने की कोशिश कर रहा है, इस बीच क्या केंद्र के लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं? विपक्ष जो बिना किसी आधार के, बिना किसी मायनों के अविश्वास पत्र लेकर आ रहा है, क्या ये एक रणनीति है केंद्र सरकार को ये दिखाने की कि इस वक्त विपक्ष मिलकर कितना मजबूत हो चुका है? क्योंकि अगर अब तक अविश्वास पत्र के लाए जाने की चर्चा की बात की जाए तो दरअसल विपक्ष जानता है कि सरकार में आसानी से बहुमत साबित कर दिया जाएगा, लेकिन अविश्वास पत्र का नोटिस स्वीकार होता है तो प्रधानमंत्री का भाषण भी होगा। इससे सभी पार्टियों को चर्चा का मौका भी मिलेगा। ये सिर्फ सदन में सरकार को घेरने का एक तरीका है। अगर आंकड़ों की बात करें तो अभी तक लोकसभा में एनडीए के 335 सांसद हैं। मोदी सरकार के खिलाफ पहला अविश्वास पत्र इससे पहले 20 जुलाई 2018 को भी पेश किया जा चुका था। तब सरकार को 325 और विपक्ष को 126 वोट मिले थे। लेकिन अब विपक्ष के पास दम है सभी उन पार्टियों का जो मिलकर बनाती हैं ये अलायंस, जिसे नाम इंडिया दिया गया है। अब देखना यह है कि विपक्ष की ये रणनीति के मणिपुर पर चर्चा हो और उससे पहले सरकार का ये साफ कर देना कि मणिपुर पर चर्चा होगी, क्या कुछ नया लेकर आएगा, क्या मणिपुर पर कुछ नया देखने को मिलेगा, या फिर विपक्ष की ये रणनीति जो केंद्र सरकार के खिलाफ है कितनी सही साबित हो पाएगी। तमाम अपडेट्स, तमाम जानकारियों के साथ Nation Speaks के साथ बने रहिए और Nation Speaks के यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।